Hello everyone, welcome to GATE ACADEMY. मैं आप लोगों को बोला भी था, जो यूट्यूब लाइव आया था उसमें बोला भी था कि करियर गाइडेंस का वाला प्लान हम लोग कर रहे हैं, जिसमें कि आप लोगों को पीएसयू से रिलेटेड और आईआईटीज़ और एनआईटीज़ में एडमिशन के बारे में हम बात करेंगे। तो अभी वो फाइनल हो गया है। तो सेवन्थ और एट्थ अप्रैल को डिसाइड किया गया है। तो आप सेवन्थ मॉर्निंग तक आप लोग आ सकते हो। सेवन्थ मॉर्निंग नाइन ओ क्लॉक या टेन ओ क्लॉक तक आप हो जाइए मैक्सिमम। और जाने का जो रखिएगा एट्थ का इवनिंग रखिएगा, सिक्स ओ क्लॉक के बाद ही रखिएगा इवनिंग में। सेवन ओ क्लॉक रखेंगे, एट ओ क्लॉक रखेंगे तो और ज़्यादा अच्छा होगा। इसमें हम लोग एक अवार्ड सेरेमनी रखेंगे और एक करियर गाइडेंस वाला प्रोग्राम रखेंगे, आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल होगा। उसमें हम लोग क्या रखे हुए हैं कि जो लोग भी अंडर 200 लोग हैं, चाहे वो GATE ACADEMY का स्टूडेंट हो चाहे नॉन GATE ACADEMY का स्टूडेंट ना हो, लेकिन अंडर अगर 200 रैंक है तो आपको एकोमोडेशन वाला चीज़ भी यहाँ प्रोवाइड करेंगे, है ना। मैं बात कर ली हूँ हमारे GATE ACADEMY टीम से। और जो ट्रैवलिंग अलाउंस वाला होगा वो भी होगा, तो आप अपना रिजर्वेशन वगैरह करा लीजिएगा। यहाँ पे आपको ए सी थ्री टायर का आपको प्रोवाइड कर लिया जाएगा। आप कैसे भी आएंगे आपको ए सी थ्री टायर का प्रोवाइड कर देंगे GATE ACADEMY की साइड से। और जो लोग भी 200 से 500 रैंक के बीच में होंगे उनको हम लोग एकोमोडेशन प्रोवाइड करेंगे। क्लियर? तो आपको उस केस में ट्रैवलिंग अलाउंस वाला पार्ट आपको करना पड़ेगा। आप समझ सकते हो कि ये सब चीज़ें इसलिए, इसलिए कर रहे हैं हम लोग कि बहुत सारे लोग अब कनेक्टेड हो गए GATE ACADEMY यूट्यूब फैमिली से भी। तो मैं चाहता हूँ कि ठीक है जितनी हम हेल्प कर सके, और, और बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटी नहीं है क्योंकि आप समझ सकते हो कि इतना आसान नहीं है एकोमोडेशन और ट्रैवलिंग अलाउंस का सभी लोगों को प्रोवाइड करना। तो एटलीस्ट मैं सोचा हूँ कि 500 रैंक तक तो इतना रखते ही है, ठीक है। तो 200 से 500 वाले को मैं क्या बताऊँ कि आप लोग को एकोमोडेशन प्रोवाइड किया जाएगा, ट्रैवलिंग अलाउंस का आपको देखना होगा। और अगर कोई 500 से ज़्यादा रैंक है, 500 से 1000 रैंक के बीच में, और वो अगर आना चाहता है तो यू आर मोस्ट वेलकम, बिल्कुल आप आ सकते हो। आपको बस देखना रहेगा ट्रैवलिंग अलाउंस का, एकोमोडेशन का, कि कैसे आप एक दिन के लिए दो दिन के लिए मैनेज करेंगे, ये आपको देखना रहेगा, ठीक है। तो अभी, अभी जो हम लोग प्लान कर रहे हैं उसमें हम लोग हमारे जितने भी GATE ACADEMY के जो ओल्ड स्टूडेंट्स हैं उनसे बात हो गई है, तो कुछ लोग आ रहे हैं, जैसे आरती गुप्ता है वो आ रही है, तो और आपको कार्तिक पांडे है जो कि निटी मुंबई से आ रहा है। तो आपको जो जो लोग दिखेंगे, अभी सब लोगों से बात चल रही है, तो जैसे निटी मुंबई से कार्तिक आएगा तो आपको बहुत ही अच्छे भाव में बताएगा कि निटी मुंबई में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो आपकी प्रिपरेशन स्ट्रेटेजी कैसे होना चाहिए, कितने रैंक तक आपको कॉल आ सकता है, वहाँ पे जीडीपीआई कैसे होता है, तो आपको एक अच्छा खासा आइडिया मिलेगा, ठीक है। सेकंड चीज़ है कि जितने लोग भी अभी पीएसयूज वगैरह में, चाहे ओएनजीसी हो, चाहे आईओसीएल हो, चाहे पावर ग्रिड हो, तो जो लोग भी आ रहे हैं वो आपके एक्सपीरियंस शेयर करेंगे। जैसे शुभम दाबीर, अगर शुभम दाबीर से अगर बात करोगे तो उसको इतने सारे पी एस यूज़ का एक्सपीरियंस है कि वो आपको बताएगा, तो आपको अच्छा लगेगा। तो मेरे को लगता है कि कुछ हद तक आपको हेल्पफुल मिलेगी, हेल्प तो मिलेगी। और आई आई टीज़ में अगर आप एडमिशन ले रहे हो तो आई आई टीज़ में किस रैंक तक कहाँ मिलेगा, तो हम ट्राई करेंगे कि बेस्ट पॉसिबल वे में आपको एक अच्छी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर सके, ठीक है। तो आपके लिए हेल्पफुल होगा अगर आप एक दिन के लिए अगर आ रहे हो तो हम ट्राई करेंगे कि आपका एक दिन जो हो उसका इंपॉर्टेंस, जो दो दिन के लिए आप आ रहे हो, एक दिन तो अवार्ड सेरेमनी है, तो एक दिन के लिए जो आपका जो करियर गाइडेंस वाला प्रोग्राम होगा तो वो बहुत ही अच्छे फॉर्म में हो। और ऐसा भी नहीं है कि हम किसी दूसरे को बुला रहे हैं जो पी एस यू में वर्क कर रहा है, सब GATE ACADEMY के स्टूडेंट्स हैं जो ऑलरेडी GATE ACADEMY में। नॉर्मली हम दूसरे लोगों से बात करेंगे तो हो सकता है वो उतने अच्छे फॉर्म में प्रोवाइड करेगा, नहीं प्रोवाइड करेगा, ये मेरे को आइडिया नहीं है।
हो सकता है, लेकिन GATE ACADEMY के जो लोग भी रहेंगे वो बहुत ही दिल से एकदम पूरी चीज़ों को रखेंगे, पूरी एक एक चीज़ आपको गाइड करेंगे। अभी हम लोग अभी एक व्हाट्सअप ग्रुप भी बनाया है, लेकिन अभी हम उसमें सिर्फ GATE ACADEMY के स्टूडेंट लोग को इन्वॉल्व किए हैं, जो लोग भी GATE ACADEMY के स्टूडेंट्स हो, और हमारे जितने भी ओल्ड स्टूडेंट हैं जो पी एस यूज़ में है ऑलरेडी और आई I T में है, तो वो लोग उस ग्रुप में भी हेल्प करना चालू कर दिए। तो अभी स्टूडेंट लोग को हेल्प मिल रही होगी। तो अभी धीरे से हम लोग जो बाकी जो आउटसाइडर है, जो हमारे GATE ACADEMY के स्टूडेंट नहीं है, उनको भी हम इन्वॉल्व करने का प्लान कर रहे हैं कि उनको कैसे इन्वॉल्व करें। तो ओवरऑल हमारी प्लानिंग वाला पार्ट चल रहा है कि अगर आप एग्जाम दे चुके हो, आप स्कोर कर चुके हो, तो अब अगले, अगला जो स्टेप है वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि आपका एडमिशन होना चाहिए, चाहे फिर वो आईआईटी का एडमिशन हो, चाहे फिर पीएसयू के सिलेक्शन की बात हो, है ना। और इस बार चांसेस ज़्यादा रहेंगे मेरे को ऐसा लगता है, क्योंकि इस लास्ट, लास्ट टाइम तो बहुत प्रॉब्लम हुआ था कि एमटेक सीट इतनी ब्लैंक रह गई थी, इतने सारे वैकेंट रह गई थी, तो आ, लोग एडमिशन बाद में चेंज कर लिए, फिर लोग आईएएस में चले गए या लोग पीएसयू में चले गए। तो इस बार आईआईटी भी अच्छा प्लान कर रही है कि ठीक है ये वाला प्रॉब्लम ना हो, और पीएसयू वाले भी प्लान करें। तो मेरे को लगता है कि इस बार चांसेस ज़्यादा है, इस बार पीएसयू में भी लोगों के पास बहुत चांसेस है, नंबर ऑफ सीट्स भी पीएसयू में ज़्यादा रहेगी इस साल। तो आप ध्यान रखिएगा, आपको अगर 500 रैंक तक है तो आपके पास बहुत सारे अच्छे ऑप्शन रहने वाले हैं। अंडर 500 लोगों के लिए मेरे को लगता है कि बेस्ट ये ईयर होगा 2018 जो चल रहा है। और 500 से अगर आपका ज़्यादा है तो फिर आपको देखना होगा कि आप कहाँ पे एमटेक में एडमिशन लेना चाहते हो। हो सकता है कि पी एस यू का इतना सारा अगर सिलेक्शन हो रहा है तो आप लकी हो सकते हैं कि आपका 900, 1000 रैंक है और आपको आईआईटी का एक अच्छा सीट मिल गया, है ना। पहले ऐसा नहीं हो पाता था कि 1000, 2000 वाले को एक बहुत ही अच्छा आईआईटी में एडमिशन मिल चुके है, लेकिन अभी आपको मिल सकता है क्योंकि बहुत सारे लोग कट जाएंगे, क्योंकि पी एस यू में चल जाएंगे, कुछ लोग आईएएस में सिलेक्शन हो जाएगा तो चले जाएंगे। तो आपके पास कई लोगों के पास ज़्यादा रैंक आने के बाद भी बहुत सारी पॉसिबिलिटी है। तो ये एक, ये एक मैं ऐसा प्लस पॉइंट तो नहीं बोलूँगा क्योंकि आपका रैंक थोड़ा सा उस साइड गया है, बट मैं फिर भी बोलूँगा आपके फ्यूचर के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो इस चीज़ को हम कैरी करते हैं और जो करियर गाइडेंस वाला जो प्रोग्राम रखेंगे उसमें ट्राई करेंगे कि आपको बहुत सारी बात कर सकें। हो सकता है कुछ लोग सोच रहे हैं कि मेरे को एक बार और अटेम्प्ट मारना है, मेरे को एक बार और ड्रॉप लेना है, तो आप वो बात भी कर सकते हो। तो आपको जो भी लगेगा आप उन बातों को रखिएगा, आप क्वेश्चन कीजिएगा, मैं तो रहूँगा, मैं से तो बात करेंगे ही आप लोग, लेकिन जितने भी पी एस यूज़ और जो आई I T में जो लोग ऑलरेडी है अभी, तो उन लोगों से बात करने का मौका मिलेगा। तो मेरे को लगता है कि उनसे जो इन्फॉर्मेशन मिलेगी वो और भी ज़्यादा अच्छी इन्फॉर्मेशन हो सकती है, ठीक है। तो आप फ्रंट डेस्क भिलाई से बिल्कुल आप कॉन्टैक्ट में रहिएगा, उनसे मैक्सिमम इन्फॉर्मेशन ले सकते हो, उनके पास पूरी इन्फॉर्मेशन है। मेरे को लगता है आपके पास मैसेज भी गया होगा जितने लोग होंगे, लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग होंगे, हो सकता है कि जो यूट्यूब से कनेक्टेड ना हो, जो हमारे GATE ACADEMY की टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं किए होंगे, और आप अगर ये सब सिर्फ सुनना चाहते हो तो फिर उस केस में आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। इसलिए मैं यूट्यूब में आके बोल रहा हूँ कि ऐसे भी कुछ लोग होंगे, हो सकता है जो जिन लोग से फ्रंट डेस्क का अभी तक कुछ कभी कॉन्टैक्ट नहीं हुआ होगा, तो वो लोग भी, क्योंकि हम चाहते हैं कि ठीक है अभी आप जितने अच्छे फॉर्म में अगर GATE ACADEMY को आप अप्रिशिएट किए इतने अच्छे फॉर्म में GATE ACADEMY वाले फॉर्म को, तो हमारी ड्यूटी बनती है कि हम बहुत सारे लोगों के लिए कुछ कर सके। तो इसलिए इस, इस डायरेक्शन में पहली बार ऐसा हम लोग इनिशिएट किए कि चलो देखते कैसा होता है करके हमारे लिए। वैसे हम अपने स्टूडेंट के लिए तो हर साल करते ही है, लेकिन इस बार हम आउटर साइड के स्टूडेंट के लिए कर रहे हैं। हम लोग फिर एकोमोडेशन का भी प्लान कर लिए, फिर ट्रेवलिंग अलाउंस का भी प्लान कर लिए। तो इस बार हम सोचे कि ठीक है, जो हम इन्वेस्टमेंट जो नॉर्मली हम लोग मार्केटिंग के लिए करते थे, उस वाले चीज़ को मैं इस बार मार्केटिंग के लिए नहीं किया, पेपर में ऐड वगैरह देना था वो नहीं दिया, तो मैं इस बार आप लोगों के लिए निकाला अमाउंट कि ठीक है ये वाला चीज़ बनता है करके, क्योंकि आप लोग इतना रिस्पेक्ट, इतना लव, इतना प्रोवाइड किए तो उसका रिटर्न भी करने का बनता है कि हम आपके लिए कर सके, चाहे आप हमारे GATE ACADEMY के फिर क्लासरूम स्टूडेंट ना हो, उस केस में भी हम आपकी हेल्प कर सके। और ठीक है, हम कनेक्ट करेंगे ऐसे फैमिली, हम लोग जितना हो सका बात करेंगे, तो उस दिन मैं पूरा फ्री रहूँगा, ठीक है। तो सेवन्थ और एट ये दो दिन रखे हैं, इन दो दिन में से हो सकता है कि सेवन्थ को आपका करियर गाइडेंस का प्रोग्राम हो, एट को अवार्ड सेरेमनी हो, ऐसा हो सकता है कि सेवन्थ को अवार्ड सेरेमनी हो और एट को करियर गाइडेंस का प्रोग्राम हो। तो दो दिन के लिए सभी लोग आ रहे हैं, जितने भी पी एस वाले लोग हैं वो लोग भी दो दिन के लिए आ रहे हैं, तो आपको भी दो दिन का टाइम निकालना है, ठीक है। मज़ा आएगा, हम लोग साथ में बात करेंगे, बहुत इतना सारा टाइम रहेगा जब आप आओगे तो उस दो दिन में मैं ट्राई करूँगा कि मैं अपने क्लासेस भी ना रखूँ, तो इस टू डेज़ में मैं अपने आप को फ्री रखूँगा जिससे मैक्सिमम लोगों से बात कर सकूँ, ठीक है। तो बिल्कुल और भी कुछ क्वेश्चन रहेगा तो आप कमेंट्स में तो आप बिल्कुल क्वेश्चन कर ही सकते हैं, तो उस कमेंट्स का फ्रंट डेस्क की टीम केयर करेगी कि आपकी जो प्रॉब्लम्स है उसको समझेंगे, और वहाँ पे आप कमेंट्स में आप अपना नंबर दे दीजिएगा, अगर आपको लगता है कि कुछ आपको बात करना है तो मेरी फ्रंट डेस्क की टीम उस नंबर पर आपको कॉल कर लेगी, तो जिससे कि आपकी हेल्प हो सके, ठीक है। तो चलो फिर और भी बात करेंगे, तो मेरे को बस ये इन्फॉर्मेशन देना था, तो मैं सोचा चलो आपको ये इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर देता हूँ। Okay, thank you.